गुड इवनिंग दोस्तों, एक बार फिर से आपका इस्तकबाल है, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल AMU CLASSES के tgtpgtकला टेस्ट सीरीज के रात के आठ बजे के आज के इस वीडियो में। मित्रों, कल वीडियो हमने पहले ही दे दिया था क्योंकि शाम में मेरे पास टाइम नहीं था तो वीडियो बना के पहले ही डाल दिया था, जिसको आप सभी ने देख लिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद भी आया। तो चलिए फिर आज मैंने कुछ फिगर और उसके कुछ बारे में जानकारी देने वाले आज का एक सीरीज छोटा सा फिर आपको दे रहा हूँ। और इस मंदिर के ऊपरी हिस्से को देखकर मैं आपको बता देता हूँ कि इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, जिसके उस मंदिर का नाम है महाबलीपुरम। आपके स्क्रीन पे है अद्भुत वास्तुकला का घर महाबलीपुरम। इसी के बारे में आज हम छोटी-मोटी जानकारियों को जानेंगे। और इस तरह का वीडियो मैंने आपको दिया था, आपको पसंद भी आया। मैंने बताया भी था कि जब भी हमको टाइम मिलेगा बना लिए रहेंगे तो आपको वीडियो बीच-बीच में हम देते रहेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं महाबलीपुरम मंदिर के कुछ छोटे-मोटे जानकारियों की शुरुआत शुरू करते हैं, जिससे कि हमारे कंपटीशन में आने के लिए बेहतर है और आने वाले समय में वो हमारे काम आएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वास्तुकला का घर महाबलीपुरम के बारे में। तो सबसे पहले उसका जो जिक्र आता है वो ये आता है कि महाबलीपुरम तमिलनाडु के कांचीपुरम में बंगाल की खाड़ी के कोरमंडल तट पर स्थित है। पहला जो हमारा इसके बारे में जानकारी है वो ये है कि ये है तमिलनाडु में, यानी महाबलीपुरम जो है वो क्या है, तमिलनाडु के जो कांचीपुरम में बंगाल की खाड़ी है वहाँ पे कोरोमंडल तट पर ये स्थित स्मारक है। ठीक है, ये है महाबलीपुरम के बारे में पहली जानकारी। ठीक है, जिसे हम मामल्लपुरम भी कहते हैं, यानी कि ये कह लीजिए कि ये लगभग चेन्नई से 48 किलोमीटर, 48 किलोमीटर आपके दक्षिण समुद्री तट पर स्थित है ये। ठीक है, महाबलीपुरम इसके नाम से पुकारते हैं। और आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि महाबलीपुरम जो है ये पल्लव राजवंश का महत्वपूर्ण योगदान था महाबलीपुरम के विकास में। मतलब भारतीय वस्तु और मूर्तिकला के दक्षिणी जो विकास हुई है दक्षिण भारत में, ये महाबलीपुरम जो है वो पल्लव के, पल्लव की देन थी, यानी पल्लव का शासक चल रहा था उस समय। लगभग 600 से लेके 900 ईस्वी के बीच तक उनका साम्राज्य रहा और उसी में ये महाबलीपुरम का जो है उद्भव हुआ, बना। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में अगली जानकारी हम आपको देते हैं। तो अगला जो बात है इसके बारे में वो ये है मित्रों आराम से देखिएगा, छोटी छोटी बातें लेकिन बहुत ही बेहतरीन बातें कंपटीशन के लिए। महाबलीपुरम में चालीस स्मारक है, ये याद रखिएगा कि महाबलीपुरम में कितने स्मारक हैं, चालीस स्मारक। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि महाबलीपुरम में स्मारकों की संख्या कितनी है, तो चालीस, जिन्हें राकट या द्रविड़ वास्तुकला में बनाया गया है। अब आपसे पूछेगा अगला क्वेश्चन कि महाबलीपुरम में जो चालीस स्मारक है उन्हें किस वास्तुकला में बनाया गया है, तो एक तो ऑप्शन होगा या तो राकट में बनाया गया या फिर आपका एक ऑप्शन मिलेगा द्रविड़ वास्तुकला में। तो दोनों में से जो भी ऑप्शन होगा उसको आप क्लियर मान लेंगे, ठीक है। एक ही कोई ऑप्शन होगा कि या तो राकट में या तो द्रविड़ वास्तुकला में बनाया गया है, ठीक है। और आपको मैं बता दूं कि ये महाबलीपुरम में जब पल्लव राजा का राजवंश चल रहा था, यानी 600 ईस्वी से लेके 900 ईस्वी के मध्य, यानी 600 से लेके और 900 के बीच की बात कर रहे हैं, तो उसकी राजधानी जो थी वो थी कांची। इसकी क्या थी राजधानी जो थी वो कांची थी, जिसको कांचीवरम कहते भी कहते हैं, यानी कांची को कांचीवरम कहते हैं। और पल्लव का उस समय का यह प्रसिद्ध बंदरगाह और व्यापारिक केंद्र था, ठीक है, उस समय का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में कुछ अगली जानकारी हम आपको देते हैं। अगला देखिएगा, हमारी जानकारी जो इससे संबंधित है वो यह है कि महाबलीपुरम के मंदिरों का निर्माण, यानी महाबलीपुरम का जो मंदिर है उसका निर्माण सातवीं सदी में पल्लव राजाओं के शासनकाल के दौरान हुआ। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया ही कि पल्लव राजाओं के शासनकाल के दौरान 600 से 900 की मृत्यु के बीच हुआ, और वो कौन सी सदी थी, सातवीं सदी चल रही थी, ठीक है, सातवीं सदी ये चल रही थी। तो महाबलीपुरम और कांचीपुरम, यानी कांची जो हमने बताया राजधानी, उसको कांचीपुरम भी कहते हैं, दो चीज़ें हैं उसके बारे में। तो सातवीं शताब्दी में पल्लव राजाओं के शासनकाल के दौरान ये मंदिर बना। तो इस पे जब क्वेश्चन पूछेगा आपको तो इसके बारे में बताएंगे। उसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, यानी महाबलीपुरम कहिए या मामल्लमपुरम कहिए, कहीं कहीं मामल्लमपुरम भी आ जाता है तो वो महाबलीपुरम को ही कहते हैं। इसको जो है तीन प्रखर प्रकार के मंदिर इसमें बने हैं, तीन तीन जो है प्रखर प्रकार के इसमें मंदिर, प्रखर प्रकार के जो है मंदिर बने हैं, तीन प्रखर प्रकार के मंदिर इसमें बने हैं, जिसमें पहला है रथ, दूसरा है मंडप और तीसरा है रचना प्रधान। याद रखिएगा, तीन प्रखर मंदिर, रथ, मंडप और रचना प्रधान बने हुए हैं, ठीक है। छोटी छोटी बातें हैं, बेहतरीन हैं। और आइए उसी में बीच में हमने अपना क्वेश्चन भी डाल दिया है, जो क्वेश्चन हमने आपसे पूछा था आपको याद होगा, और पूरे टिकट के साथ लगा के पूछा था। यही प्रश्न था जो स्पेशल वुमेन डे पे हमने आपसे पूछा था कल, और आप सभी ने बहुत अच्छे कमेंट्स भी दिए।
स्पेशल वुमेन डे पे हमारा क्वेश्चन था कि सन 2007 में, यानी 2007 में 5 से लेकर 9 मार्च के बीच अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर भारतीय कलाकार ने एक विशेष डाक टिकट डिजाइन किया था, वो कलाकार कौन था? और नीचे टिकट भी मैंने दिखा दिया है, यही वो टिकट था। यही मेरा कल का प्रश्न था। तो क्या वो सतीश गुजराल ने बनाया था, डिजाइन किया था, एम एफ हुसैन ने, मंजीत बाबा ने या जयश्री वर्धन ने? ठीक है, तो यही मेरा कल का प्रश्न था कि 2007 में 5 से लेके 9 मार्च तक विश्व महिला दिवस पर एक कलाकार ने डाक टिकट डिजाइन किया था और उस कलाकार का नाम मित्रों था जयश्री वर्मन। क्या नाम था? जयश्री वर्मन। तो इस प्रश्न का राइट आंसर था डी। और उम्मीद करता हूं कि जिन्होंने उत्तर दिया होगा इस पे संबंधित बहुत ही धन्यवाद उनका कि वो इस तरह के अच्छे आंसर दिए होंगे। अब आइए आगे बढ़ते हैं महाबलीपुरम की कुछ और जानकारियों के साथ। तो अगली जानकारी जो आपका है वो ये है कि मूल रूप से ममल्लापुरम परिसर में 400 से अधिक स्मारक थे। देखिएगा, 400 से अधिक स्मारक सिर्फ ममल्लापुरम के जो परिसरी एरिया है उसमें थे, जिनमें केवल 40 ही आज तक बचे हैं। मतलब थे तो 400, लेकिन प्रेजेंट टाइम में, यानी इस समय वर्तमान की बात कर रहा है, वर्तमान में सिर्फ 40 ही बचे हैं। तो आपसे प्रश्न ये भी हो सकता है कि महाबलीपुरम में जो है वर्तमान में कितने स्मारकों की संख्या जो है बची हुई है। तो आप वहाँ याद रखेंगे कि 40 स्मारकों की संख्या इस समय बची हुई है, बाकी जो थे वो नष्ट हो चुके हैं एक तरह से कह लीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आ रहा होगा। तो लाइक शेयर कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िएगा। तो अगला जो टॉपिक है महाबलीपुरम में मित्रों, वो ये कह रहा है कि 1984 में, यानी उन्नीस सौ चौरासी में महाबलीपुरम को यूनेस्को की साइट बनाने का दर्जा मिला था। ठीक है, दौर था उन्नीस सौ चौरासी का और महाबलीपुरम को यूनेस्को की साइट बनने का, यानी यूनेस्को पे इसको जो है दर्जा मिला उन्नीस सौ चौरासी में। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया है कि ममल्लापुरम या महाबलीपुरम तीन प्रखर मंदिरों में बना है, रथ, मंडप और रचना प्रधान। तो उसमें जो पहला है रथ, जो रथ है जिसके बारे में मैंने अभी जिक्र किया रथ, वो, वो रथ जो है उसको जो है तराश कर मंदिर से बनाया गया, जिसे रथ मंडप भी कहते हैं। रथ यानी रथ मंडप भी कहा जाता है। और ये पहले जो है उसको पांच पांडवों के नाम से जाना जाता था। ये जो रथ मंडप है पहला वाला, उसे पांच पांडवों के नाम से जाना जाता था। लेकिन इस समय वातावरणीय इन्वायरमेंट वहाँ का जो था खराब हो जाने के कारण नष्ट हो गया है। पहले उसे पांच पांडवों के नाम से जाना जाता था। किसको? रथ मंडप को पांच पांडवों के नाम से जाना जाता था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ और जानकारी के साथ। तो देखिएगा, मूर्तियों को देखते रहिए, बहुत अच्छी अच्छी इसमें जो मूर्तियां बनी हैं उसकी सब डिजाइन आपको जो है मैंने देख पेश किया है, कोशिश किया है कि अच्छा दिया जाए और उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगेगा आज भी ये वीडियो। अगला टॉपिक है इसका कि महाबलीपुरम के स्मारकों में, यानी इस मंदिर के स्मारकों में गंगा अवतरण का स्मारक, पंचरथ, शोर टेम्पल शामिल है। यानी महाबलीपुरम के जो स्मारकों की अभी तक बात की गई है उसमें गंगा अवतरण, उसमें पंचरथ और उसमें शोर टेम्पल ये शामिल है, शोर टेम्पल। और आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले तीन प्रखर मंदिरों के बारे में जिक्र किया, तो उसमें से जो दूसरा वाला है रथ, रथ के बाद मैंने क्या कहा, मंडप। ठीक है, तो जो शैल मंडप ऑप्शन है, यानी दूसरा वाला जो ऑप्शन है उसमें से उसी दूसरे वाले ऑप्शन में आता है गंगा अवतरण, उसी में आता है गजलक्ष्मी, उसी में आता है दुर्गा। इन सभी का अंकन उसी में किया गया है। इसके अलावा महाबलीपुरम के उस मंडप, यानी जो दूसरा नंबर है, यानी रथ मंडप और रचना प्रधान में जो शैल मंडप ऑप्शन है, रथ मंडप के बाद जो मंडप ऑप्शन है, उसमें महाभारत का आख्यान आपको मिलेगा। क्या है वहाँ पे? महाभारत का चट्टान को तराश कर महाभारत का आख्यान दिखाया गया है। ठीक है, तो ये जो गंगा अवतरण है वो दूसरे वाले में स्मारक में है। पंचरथ की बात कर रहे हैं, उसके अलावा शोर टेम्पल, तो जो शोर टेम्पल है वो तीसरा जो रचना प्रधान मैंने बताया था उसमें है, यानी शोर टेम्पल जो है वो रचना प्रधान वाले ऑप्शन में, यानी तीसरे में शोर टेम्पल उसको कहा जाता है। मंदिर समुद्र तट पर बनाए शोर टेम्पल है जो दो मंजिलों के समूह में है। वो कौन? ये शोर टेम्पल जो है दो मंजिलों के समूह में है, एक में शिव तथा दूसरे में विष्णु। देखिएगा, एक में क्या है, शिव है, और दूसरे में क्या है, विष्णु है। इस शोर टेम्पल में दो मंजिला है, एक में शिव तथा दूसरे में विष्णु है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूँ कि प्रश्नों की ये टॉपिक विथ फिगर आपको पसंद आ रहा होगा। कुछ नया करने के लिए आपने कहा भी था कि सर बहुत अच्छा है, आप इस तरह के वीडियो बीच बीच में देते रहिए, तो बीच बीच में मैं आपको कुछ ना कुछ देता रहूँगा। ठीक है, अगला इसमें देखिएगा क्या कह रहा है, सौर टेम्पल जो है, यानी जो सौर टेम्पल है उसको पिरामिडनुमा संरचना के कारण सेवन पैगोडा भी कहा जाता है। देखिएगा, अब जिस सौर टेम्पल के बारे में मैंने अभी आपको बताया, क्या बताया कि जो सौर टेम्पल है वो दो मंजिला है, दो मंजिल का है वो, ठीक है। और दो मंजिल में कौन कौन से हैं, एक शिव हैं और दूसरे विष्णु हैं, मैंने यानी एक में शिव तथा दूसरे में विष्णु का है सौर में। अब इस सौर टेम्पल में को जो है पिरामिड नुमा संरचना, इसका जो संरचना है पिरामिड नुमा है, जिसके वजह से इसका एक नया नाम दिया गया है सेवन पैगोडा भी कहा जाता है। तो कभी-कभी प्रश्न आपको याद होगा जब कंपटीशन में या फिर मैं जब कराता हूँ तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि सेवन महाबलीपुरम के ए, कौन से हिस्से को जो है सेवन पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है या किस टेम्पल को सेवन पैगोडा के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये आपको याद होगा, आपसे पूछा जाता है तो यह याद रखिएगा कि कौन सा सौर टेम्पल जो कि तीन प्रखर प्रकार के मंदिरों में बांटा गया, जिसमें से तीसरा जो रचना प्रधान है उसमें आता है सौर टेम्पल, जिसमें एक शिव और एक विष्णु है, दो मंजिला है, उसे सेवन पैगोडा भी कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ कि आप ये याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला देख लीजिए, यही है मंदिर और इस मंदिर के अगले सौर टेम्पल है के बारे में एक चीज़ और देख लीजिए। तो सो जो सौर टेम्पल है, जो सौर टेम्पल उसमें दो मंजिल मंदिर हैं, आपको पहले ही बता दिया दो मंजिला है यानी दो मंदिर है उसमें, जिन्हें काले पत्थर से उकेरा गया। किससे? काले पत्थर से उकेरा गया। तो ये एक प्रश्न हो गया कि सौर टेम्पल जो है वो दो मंदिरों का समूह है, दो मंजिल में है, दो मंदिरों का समूह है। और मैंने आपको बता भी दिया था कि उसमें कौन-कौन भगवान हैं, एक में शिव है और दूसरे में विष्णु है, ठीक है। इसलिए ये दो मंदिर कहलाए, यानी सौर टेम्पल में दो मंदिर हैं जिन्हें काले पत्थर से, यानी ये जो आपको मूर्ति उसमें काले पत्थर से उकेरा गया है। तो यहाँ पे जब इसका, इसमें का प्रश्न बनाएगा तो आपको दिमाग में होना चाहिए कि सौर टेम्पल आपसे पूछ सकता है कि महाबलीपुरम के सौर टेम्पल में कितने मंदिर हैं, तो दो, और दो मंदिर हैं तो किस नंबर के मंदिर में विष्णु का जो है चित्र मिलता है या मूर्ति मिलता है, जिक्र किया गया। और ये भी पूछ सकता है कि कौन से पत्थर से उकेरा गया है वो, तो काले पत्थर से। तो इतना प्रश्न हो गया ना, तो इतना ही प्रश्न है और इसी तरह के प्रश्न बनते हैं, यही छोटी-छोटी चीज़ों के बारे में प्रश्न बनते हैं, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि ये सब प्रश्न आपको पसंद आ रहे होंगे। छोटा वीडियो दूंगा लेकिन बहुत ही बेहतरीन वीडियो दूंगा आज का, जो आपको बहुत पसंद आएगा इस महाबलीपुरम के वास्तुकला के बारे में। तो अगला देख लीजिए, आपको मंदिर से संबंधित और भी एक फिगर दिख रहा है और उसका आप सामने देखिए मैंने लिखा हुआ है कि महाबलीपुरम में, यानी कि महाबलीपुरम जिसके बारे में आप हम पढ़ रहे हैं, उसमें पंचरथ मंदिर में, यानी महाबलीपुरम में जो पंचरथ मंदिर है, एक पंचरथ मंदिर भी है महाबलीपुरम में, ठीक है, जिसमें अर्जुनन मंदिर, थ्रोवोपति मंदिर, बीमा मंदिर, थर्रा राजा मंदिर, सांगाथेवा मंदिर शामिल है। यानी कि महाबलीपुरम का पंचरथ मंदिर में जो जो मंदिरें हैं उसका नाम आपको नीचे देखिए मैंने लिख रखा है, दिया हुआ है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है।
जिसे महाबलीपुरम का पंचरथ मंदिर। तो कभी-कभी आपसे ये भी पूछ सकता है कि महाबलीपुरम का पंचरथ मंदिर में, ठीक है, आ, कौन से नंबर के मंदिर में धर्मा राजा मंदिर आता है, किस नंबर पे। तो यहाँ देख लीजिए, पहला ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा ये है। इस तरह से जो है जो है प्रश्न बनने पे है। या ये भी पूछ सकता है कि महाबलीपुरम मंदिर मंदिरों में शामिल सांगा देवा मंदिर किन मंदिरों में से है, यानी कौन से मंदिरों में से है, तो पंचरथ मंदिर किस मंदिरों का एक हिस्सा है, तो पंचरथ मंदिरों का एक हिस्सा है। इस तरह से भी आप इस प्रश्न के उत्तर को जो है, यानी इस तरह से भी प्रश्न बन सकते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। आगे और भी तरीके हैं प्रश्न बनने के, जो सोच के जो है एग्जामिनर बनाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिएगा, अगला ये जो मंदिर आपको दिख रहा है इसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं। तो इसके बारे में ये है कि इन सभी मंदिरों में धर्मा राजा रथ सबसे बड़ा मंदिर है। अभी जो आपने पंच मंदिर के बारे में पढ़ा, पांच मंदिर के, उसमें आपने एक नंबर पे था धर्मा राजा, है ना, धर्म राजा, धर्मा राजा मंदिर, ये सबसे बड़ा मंदिर है। तो आपसे क्वेश्चन क्या करेगा, आपसे क्वेश्चन बस इतना ही करेगा कि पंचरथ मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर की कैटेगरी में या सबसे बड़े मंदिर में आता है। पंचरथ, पंच महाबलीपुरम के पंचरथ मंदिर में सबसे बड़ा मंदिर आता है, तो कौन सा आता है, धर्मा राजा रथ मंदिर, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सीधा सीधा आंसर, ठीक है। आगे देखिए, अगला ये चित्र देख लीजिए ध्यान से, और चित्र के बाद उसके बारे में थोड़ा सा जिक्र कर दिया गया है। तो वो ये कह रहा है कि गंगा अवतरण का जो स्मारक है एक बड़ा पत्थर है, यानी जो गंगा अवतरण है, तो गंगा अवतरण कहाँ है, मैंने आपको बताया भी था, गंगा अवतरण कहाँ है, महाब-, महाबलीपुरम जो है, महाबलीपुरम के प्रवेश स्थान पर सबसे रचनात्मक मूर्ति जो है वो है गंगा अवतरण की। जो महाबलीपुरम का प्रवेश द्वार है उसका जो सबसे रचनात्मक मूर्ति जो है गंगा अवतरण की है, जो विशाल चट्टान को जो है काट कर बनाई गई है। और इस गंगा अवतरण के बारे में आकार बता देता हूँ मैं आपका, इसका अंठावन फीट, अंठावन फीट गुणे तैंतालीस फीट इसका आकार है। किसका, गंगा अवतरण का। और महाबलीपुरम के प्रवेश स्थान में सबसे रचनात्मक, प्रवेश स्थान में ही सबसे रचनात्मक है ये, ठीक है। और उसमें भागीरथी की तपस्या का दृश्य है। तो गंगा अवतरण आपको भागीरथी की तपस्या का दृश्य, तो गंगा अवतरण का स्मारक एक बड़ा पत्थर है जिसमें खोद कर गंगा की उत्पत्ति का चित्रण किया गया है। यानी पीछे आप जो थे, यानी खोद कर उसको गंगा की खोद कर गंगा की उत्पत्ति का चित्रण इसमें किया गया है, जिसका आकार है ये, और ये महाबलीपुरम के प्रवेश द्वार पे ही, यानी ये मूर्ति जो है प्रवेश स्थान पे सबसे रचनात्मक मूर्ति के रूप में जानी जाती है। ठीक है, अब आइए आपका प्रश्न शुरू होता है जो मैं आपसे आज के सवाल में पूछने वाला हूँ। तो उम्मीद करता हूँ कि महाबलीपुरम के कुछ छोटी मोटी बातें जो मैंने आपको बताई है वो आपको बेहद पसंद आएगी, और जो भी होगा वो किसी ना किसी वीडियो में कभी ना कभी मैं आपको डाल के और उसके बारे में बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूं मित्रों कि आज का हमारा ये महाबलीपुरम से संबंधित शॉर्ट वीडियो एक तरह से कह लीजिए आज का आपको पसंद आया होगा ज़रूर। और आज का हमारा आपका जो सवाल है जो आपसे आज हम पूछने वाले हैं, आपका सवाल आपका सवाल आपके सामने है, देखिएगा। सवाल कह रहा है, पाल पोथी चित्रों का मुख्य विषय क्या था? जो पाल पोथी चित्रों का मुख्य विषय था वो क्या था? पाल राजाओं का जीवन, चैतन्य महाप्रभु का चरित्र, बुद्ध का जीवन चरित्र या महावीर का जीवन चरित्र। मतलब पाल पोथी चित्रों का जो मुख्य विषय था वो कौन से विषय पे पाल पोथी चित्रों का मुख्य विषय बना था, यह आपको आज के प्रश्न का उत्तर देना है। और उम्मीद करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आपका कमेंट आएगा और हमारे द्वारा बताए गए आज के विथ फिगर महाबलीपुरम मंदिर के कुछ जानकारी को आप बेहद पसंद करेंगे, ये मुझे पूरी उम्मीद है। अगर पसंद आए तो ज़रूर बताइए कमेंट्स बॉक्स में। आगे बहुत कुछ उसके बारे में फिर आगे जो है तैयार अगर होगा तो मैं आपको उसको बताऊंगा। तब तक के लिए मित्रों दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय इसी टाइम लेकर बेहतरीन प्रश्नों की सीरीज। तब तक के लिए गुड नाइट।